नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का देश दुनिया की मुख्य ताजा बड़ी खबरों में। सबसे पहली बड़ी खबर जो सामने निकल कर आई दोस्तों कि गुजरात चुनाव में हिजाब को लेकर सख्त हुए असदुद्दीन ओवैसी। हिजाब ना पहनने पर मुस्लिम महिला उम्मीदवार का ओवैसी ने काटा टिकट, पूरे गुजरात में मचा बवाल। वहीं आपको बताएँगे दोस्तों कि फीफा वर्ल्ड कप के दौरान कुरान की तिलावत पर भड़की बीजेपी। बीजेपी ने फीफा वर्ल्ड कप के बॉयकाट का भारत में किया ऐलान। वहीं आपको अगली बड़ी खबर में बताएँगे दोस्तों कि सिरदा मर्डर केस की नहीं होगी सीबीआई जांच, कोर्ट ने याचिका को किया खारिज, कहा यह ऐसा गंभीर मामला नहीं है। वहीं आपको बताएँगे दोस्तों कि गुजरात में प्रचार करने पहुँचे राहुल गांधी ने बीजेपी पर साधा निशाना, कहा मोरबी हादसे में दोषियों पर कार्रवाई बीजेपी ने नहीं की क्योंकि भाजपा से हैं उनके अच्छे संबंध। वहीं आपको बताएँगे दोस्तों कि अर्नब गोस्वामी पर दर्ज केस के मामले में हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती नहीं देगी शिंदे सरकार, सुप्रीम कोर्ट से शिंदे सरकार ने वापस ले ली है याचिका। वहीं आपको अगली खबर में बताएँगे दोस्तों कि गुजरात में बीजेपी की हालत बेहद खराब, प्रधानमंत्री मोदी तक को जाना पड़ रहा है लोग के घर, मांगने पड़ रहे हैं भाजपा के लिए वोट। तो दोस्तों सभी खबरों को विस्तार से आपको एक एक कर बताने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हमें कमेंट करके बताएँ कि आपके जिले किस राज्य से हमारी खबरों को देख रहे हैं। इसी बीच बढ़ते दोस्तों अगली खबर की ओर, तो गुजरात चुनाव में हिजाब ना पहनने पर महिला उम्मीदवार का असदुद्दीन ओवैसी ने काटा टिकट, मचा बवाल। जब दोस्तों आपको बता दें कि गुजरात विधानसभा चुनाव में हिजाब को लेकर असदुद्दीन ओवैसी ने बड़ी कार्रवाई अपनी पार्टी के नेताओं पर की है। दरअसल आपको बता दें कि असदुद्दीन ओवैसी ने उन महिला उम्मीदवारों के टिकट काट दिए हैं जो बिना हिजाब पहने ही गुजरात चुनाव में चुनाव प्रचार कर रही हैं। दरअसल आपको बता दें कि अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में एएमएम की काउंसलर सुहाना मंसूरी का हिजाब ना पहनने के चलते असदुद्दीन ओवैसी ने टिकट काट दिया है। वहीं आपको बता दें कि अहमदाबाद की बेजलपुर सीट से निर्दलीय उम्मीदवार, दूसरी ओर बेजलपुर सीट पर एमएम के टिकट पाने वाली दूसरी काउंसलर जैनब शेख पूरी तरह से हिजाब में ढकी हुई है और वह जमकर प्रचार कर रही हैं। उन्होंने एबीपी न्यूज से बातचीत करते हुए कहा था कि हिजाब मेरी पहचान है, मैं हमेशा इसी हिजाब में रहती हूं और लोगों के बीच प्रचार करती हूं। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि हैदराबाद से असदुद्दीन ओवैसी साहब ने भी एक टीम भेजी है, वो सारी महिलाएं भी हिजाब पहनकर ही मेरे साथ प्रचार कर रही हैं। लेकिन आपको बता दें कि अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में एमआईएम की काउंसलर सुहाना मंसूरी बिना हिजाब पहने ही लोगों के बीच जा रही थी, जिसका वीडियो वायरल हुआ था और असदुद्दीन ओवैसी ने इस पर संज्ञान लेते हुए सुहाना मंसूरी का टिकट काट दिया। तो ये बड़ी अपडेट आ रही दोस्तों कि हिजाब ना पहनने की सजा असदुद्दीन ओवैसी ने यह दी है, क्योंकि असदुद्दीन ओवैसी लगातार हिजाब के समर्थक रहे हैं और असदुद्दीन ओवैसी ने कई बार यह भी कहा है कि एक दिन भारत की प्रधानमंत्री हिजाब पहनने वाली महिला बनेगी। इसी बीच पर तो दोस्तों अगली खबर की ओर, तो कतर में फीफा वर्ल्ड कप में जाकिर नाइक द्वारा कुरान की तिलावत करने पर भड़की भाजपा, फीफा विश्व कप का बॉयकॉट करने का बीजेपी ने किया ऐलान। जब दोस्तों आपको बता दें कि कतर में हो रहे फीफा विश्व कप को लेकर बीजेपी अब नाराज हो गई है। दरअसल आपको बता दें कि फीफा विश्व कप में डॉक्टर जाकिर नाइक ने पहुंचकर स्टेडियम में कुरान की तिलावत की थी, जिसके बाद पूरी दुनिया में इनकी चर्चा भी हुई थी और कई लोगों ने इस्लाम धर्म भी कबूला था। वहीं आपको बता दें कि डॉक्टर जाकिर नाइक को मंच देने पर अब भाजपा बुरी तरह से कतर से नाराज हो गई और भाजपा ने फीफा विश्व कप का बॉयकाट का ऐलान कर दिया है। दरअसल आपको बता दें कि बीजेपी ने आरोप लगाया है कि कतर भारत के भगौड़े जाकिर नाइक को मंच दे रहा है, जिस पर गंभीर आरोप भारत में जो है है और उन पर ईडी सहित कई तरह के संगीन आरोप हैं और जाकिर नाइक को भारत सरकार पकड़ना चाहती है। लेकिन कतर किस तरह से जाकिर नाइक के अनुसार प्रचार कर रहा है इस्लाम का, जिससे बीजेपी बुरी तरह से नाराज़ हो गई। इसी बीच बढ़ते दोस्तों अगली खबर की ओर तो श्रद्धा मर्डर केस की नहीं होगी सीबीआई जाँच, कोर्ट ने याचिका को किया खारिज। जय दोस्तों आपको बता दें कि श्रद्धा मर्डर केस की जाँच सीबीआई को सौंपे जाने से संबंधित याचिका पर दिल्ली हाई कोर्ट ने आज फैसला सुनाया। हाई कोर्ट ने सीबीआई से जाँच कराने की याचिका को खारिज कर दिया। कोर्ट ने कहा कि हमें एक भी ऐसा कारण नहीं दिख रहा है जिसके आधार पर इस याचिका पर सुनवाई की जाए, इसलिए कोर्ट ने याचिका को खारिज कर दिया। दिल्ली हाई कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई थी बीते दिनों, जिसमें श्रद्धा मर्डर केस की जाँच पुलिस के हाथों से लेकर सीबीआई को सौंपे जाने की अपील की गई थी, लेकिन इस पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने उन लोगों को झटका दिया जो सीबीआई जाँच की मांग कर रहे थे और कहा कि इसमें ऐसी कोई नई बात नहीं है जो सीबीआई जाँच करे, मामला इतना गंभीर नहीं है। जिसके बाद कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया। इसी बीच पर तो दोस्तों अगली खबर की ओर तो राजस्थान के भरतपुर में सामूहिक विवाह में 11 जोड़ों ने खाई कस्में, कहा हम किसी भी कीमत पर नहीं मानेंगे हिंदू भगवान। जय दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान के भरतपुर के कुम्हेर कस्बे के एक निजी मैरिज हॉल में रविवार यानी 20 नवंबर को संत रविदास सेवा समिति ने सामूहिक विवाह सम्मेलन आयोजित किया था। बता दें कि इस समिति की ओर से यहाँ पांचवा सामूहिक सामूहिक आयोजन था। दरअसल आपको बता दें कि इसमें 11 लोग की शादी कराई गई थी और इसमें 22 लोगों ने कस्में खाई कि हम ब्रह्मांड, विष्णु और महेश को किसी भी कीमत पर नहीं मानेंगे और हिंदुओं के जितने भी भगवान हैं, राम, सीता, इन सभी को नहीं मानेंगे। हिंदू विरोधी इन लोगों ने शपथ ली, जिसके बाद कई हिंदूवादी संगठन बढ़ गए। इससे पहले भी दिल्ली में एक ऐसा ही जो है कार्यक्रम आयोजित किया था जिसमें हजारों लोगों ने हिंदू धर्म छोड़ने की बात कही थी। तो ऐसा ही मामला अब राजस्थान के भरतपुर से भी सामने आया है। इसी बीच पर तो दोस्तों अगली खबर की ओर तो गुजरात पहुंचकर राहुल गांधी ने फिर से मोदी सरकार पर साधा निशाना, कहा मोरबी हादसे में दोषियों पर कार्रवाई नहीं क्योंकि भाजपा से हैं उनके अच्छे संबंध। जय दोस्तों आपको बता दें कि राहुल गांधी इन दोनों भारत जोड़ो यात्रा में काफी व्यस्त हैं। इस बीच वह सोमवार को गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए पार्टी का प्रचार करने पहुँचे। गुजरात के राजकोट में एक जनसभा को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने सत्तारूढ़ भाजपा सरकार पर निशाना साधा। राहुल गांधी ने कहा कि मोरबी हादसे में 150 लोगों की मौत हो गई थी, ये कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं है, इसके लिए जिम्मेदार लोग के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई है, कोई एफआईआर भी दर्ज नहीं की गई है, केवल इसलिए क्योंकि जिन लोगों के जिन जो लोग इन इस मामले के दोषी हैं उनके संबंध भाजपा के साथ अच्छे हैं, इसलिए कुछ इस मामले में नहीं हुआ है। राहुल गांधी ने कहा है कि जब मैं भारत जोड़ो यात्रा पर था तब मुझे जैसे ही इस बात की जानकारी हुई कि मोरबी में एक पुल टूट गया है, उसके बाद मुझे बहुत दुख हुआ था क्योंकि बीजेपी ने यहाँ पर 25 साल से भ्रष्टाचार कर करके पूरे गुजरात को बर्बाद कर दिया। तो ये बड़ी अपडेट आ रही, बड़ा हमला राहुल गांधी ने बीजेपी पर बोला है। इसी बीच पर तो दोस्तों अगली खबर की ओर तो अर्नब गोस्वामी पर दर्ज केस मामले में हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती नहीं देगी शिंदे सरकार, सुप्रीम कोर्ट से वापस ली गई उद्धव के समय की याचिका। जय दोस्तों आपको बता दें कि टीवी एंकर अर्नब गोस्वामी पर दर्ज दो मामलों को लेकर एकनाथ शिंदे सरकार ने हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती न देने का फैसला किया है। उद्धव ठाकरे के सीएम रहते दर्ज किए गए दोनों मामलों में मुंबई हाईकोर्ट ने स्टे लगा दिया था। उसके बाद से मुंबई पुलिस इन दोनों की जाँच नहीं कर पा रही थी। उद्धव ठाकरे के समय में तत्कालीन सरकार ने हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की थी, लेकिन एकनाथ शिंदे की सरकार ने याचिका को वापस लेने का फैसला किया है। Supreme court chief justice D Y Chandrachud और जस्टिस हिमा कोहली की बेंच को इस मामले की सुनवाई करनी थी, लेकिन राज्य सरकार की तरफ से पेश वकील ने बेंच को बताया कि उन्हें निर्देश मिला है कि याचिका को वापस ले लिया जाए। चीफ जस्टिस की बेंच ने सहमति भी दे दी है। अर्नब के खिलाफ पालघर मामले को सांप्रदायिक बनाने के मामले में एक केस दर्ज किया गया था, जबकि दूसरा मामला बांद्रा रेलवे स्टेशन के सामने लॉकडाउन के दौरान लोगों की भीड़ जमा करने को लेकर था। दोनों मामले में अर्नब गोस्वामी ने तीखी कवरेज की थी। रिपब्लिक टीवी पर इसे लेकर काफी खबरें चलाई गई थी, जिसके बाद शिंदे सरकार काफी नाराज हुई थी। शिंदे माफ कीजिएगा, उद्धव ठाकरे सरकार नाराज हुई थी और उद्धव ठाकरे सरकार ने इसके खिलाफ केस दर्ज कर दिया था और जेल में डालने की अपील की थी। लेकिन अब शिंदे सरकार किस तरह से अर्नब गोस्वामी को बचा रही है। इसी बीच पर तो दोस्तों अगली खबर की ओर तो कर्नाटक में वोटर लिस्ट घोटाले में 27 लाख लोगों के नाम वोटर लिस्ट से हुए गायब, कांग्रेस ने उठाए सवाल। जब दोस्तों आपको बता दें कि कर्नाटक में कांग्रेस इकाई ने मंगलवार को राज्य की सत्तारूढ़ बीजेपी सरकार से मतदाता सूची से 27 लाख नाम हटाए जाने पर सवाल उठाया है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डी के शिवकुमार ने कहा कि किसी भी तरह के जोड़ने और हटाने के लिए फॉर्म सेवन अनिवार्य है। शिवकुमार ने सवाल किया है कि इन फॉर्म के बिना विलोपन कैसे किए गए, इन विलोपन पर किसने हस्ताक्षर किए और सहमति दी। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग के अधिकारियों से आज मिलने का समय मांगा गया था, बुधवार को मिलने का समय दिया गया है। हम अधिकारियों से मिलने के बाद शिकायत दर्ज कराएँगे। मतदाता सूची घोटाले के संबंध में कई कानूनी मुद्दे हैं, किसी के लिए मतदाताओं का विवरण प्राप्त करने का कोई प्रावधान नहीं है। राज्य में आठ हजार दो सौ पचास चुनावी बूथ हैं, जहां के जांच के लिए हर बूथ पर एक व्यक्ति की प्रतिनियुक्ति की जानी है। तो ये बड़ी अपडेट आ रही दोस्तों कि बीजेपी ने बिना किसी को बताई 27 लाख लोगों के नाम वोटर लिस्ट से कर्नाटक में हटा दिए हैं। इसी बीच बढ़ते दोस्तों अगली खबर की ओर तो गुजरात में बीजेपी की हालत हुई बेहद खराब, प्रधानमंत्री मोदी को जाना पड़ा है घर घर। जब दोस्तों आपको बता दें कि शायद दो दशकों में ये पहली बार है जब गुजरात विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी को पार्टी कार्यकर्ताओं और समर्थकों की नाराजगी दूर करने के लिए दिन रात काम करना पड़ रहा है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को पार्टी में निचले स्तर पर लगी इस आग को बुझाने के लिए लगातार गुजरात में डेरा जमाना पड़ रहा है। प्रधानमंत्री मोदी का भी आना जाना लगा हुआ है और उनकी तमाम चुनावी रैलियों का कार्यक्रम बनाया जा रहा है। बीजेपी के लिए गुजरात का चुनाव प्रतिष्ठा का सवाल है और बेशक देश के तमाम राज्यों से गुजरात महज एक है, लेकिन इसका सियासी मतलब कहीं अधिक है। इस चुनाव को मोदी शाह के लिए निजी छवि को बनाए रखने या बिगाड़ देने की क्षमता रखने वाले चुनाव के तौर पर देखा जा रहा है। बीजेपी ने घोषणा की है कि नवंबर के अंत में प्रधानमंत्री फिर गुजरात जाएंगे और दो दिन तक वह घर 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 जाकर लोगों को वोट बीजेपी को देने की अपील करेंगे। तो ये बड़ी अपडेट आई दोस्तों कि गुजरात में बीजेपी इतनी बुरी चुनाव हार रही कि प्रधानमंत्री मोदी को घर घर जाकर लोगों से वोट बीजेपी को देने की अपील करनी पड़ी। तो ये बड़ी अपडेट आ रही दोस्तों। इसी बीच पर तो दोस्तों अगली खबर की ओर तो चाइना बढ़ा रहा किलर मिसाइलों से लैस परमाणुओं की फौज, बढ़ेगी भारत अमेरिका की टेंशन। जब दोस्तों आपको बता दें कि चीन की दुनिया पर कब्जा करने की नियत और आक्रामकता का अंदाज इस बात से लगाया जा सकता है कि चीनी सेना पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने अपनी छह जिन क्लास पनडुब्बियों को लंबी दूरी वाली J L three intercontinental ballistic missile से लैस कर दिया है। दरअसल आपको बता दें कि चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में प्रमुख देश कूटनीति का प्रदर्शन किया। उन्होंने बैठक की जानकारी सार्वजनिक करने के लिए कनाडा के प्रधानमंत्री को फटकार लगाई। अमेरिका की कांग्रेसनल रिसर्च सर्विस का अनुमान है कि सबमरीन सबमरीन से लॉन्च की जाने वाली पुरानी बैलिस्टिक मिसाइल जे एल टू की रेंज सात हज़ार दो सौ किलोमीटर थी, जिसे चीन ने तट के करीब से अलास्का के कुछ हिस्सों तक हमला किए जाने की, यानी इसकी जो लंबाई थी वो दस हज़ार के लमसम कर दिया। यानी पहले ये सात हज़ार तक बहत्तर सौ किलोमीटर मारती थी, लेकिन अब ये दस हज़ार किलोमीटर तक मारेगी।